हेलो बिच्चों तो चलिए आज मैं फीर आ गिया हूँ जंगल दे उता के जंगल में खिलोना डुनने क्योंकि ख़बर मिली थी कि मिन्नी का गाड़ी कोई भाड़ा पर ले गिया था और सारा खिलोना गायब हो गिया चोरों ने भाड़ा पर ले जाकर गाड़ी को गायब कर दिया है तो चलिए हम लोग ढूंटते हैं फटा फट कहा है गुडिया की सहली मिन्नी का गाड़ी चलो शुरू करते हैं फटा फट ढूंणना सबसे पहले अभी हम लोग को सर्च करना होगा कि मिन्नी का गाड़ी किस जंगल में फेका हुआ है लगता है जादूई जंगल में नहीं है जंगल देउतावला जंगल में है चलो ढूंडते हैं फड़ाफट अरी यहाँ देखो बच्चों लगता है इसी जंगल देउतावला में है वुडिया का, मिन्नी का, खिलोवना, जो बदमासों ने उसके γारी को भाला पर ले गिया था और जंगल में तोड़कर फिक दिया है, चलो चलो जल्दी से, हमें तो डलिया मिल गिया है अब हम लोग को उसका खिलोना ढूणने ना होगा चलो ढूणते हैं फटा फट कहा क्या क्या मिलेगा हम लोगों को अरी यहां देखो इस पेड के नीचे क्या पड़ा है वाओ यहां तो वील्स है लगता है मिन्नी का गाड़ी इधर ही पड़ा हुआ है तो इसका मतलब मिन्नी साच बोल रही थी उसका गाड़ी बदमासों ने भाड़ा पर ले गिया और जंगल में तोड़ कर फेक दिया चलो चलो अभी हम लोग ढूंडते हैं वरना मिन्नी रोएगी न उसका खिलोना तो मिल रहा है हमें डॉलिया भी मिल गिया और विल्स भी मिल गिया अब चलो आगे ढूंडते हैं उसका और पार्ट्स कहां पर चोरो ने फेका है बहुत बदमास है भाड़ा पर ले जाता है गाड़ी और फेक देता है तोड़ तोड़ कर अरी यहाँ पे देखो क्या है पेड़ो में अरी यह तो इसकूड ड्राइवर है इसक्रूफ है इसमें ओ लेगता है यहाँ पे गाड़ी को पूरी तरह से तोड़ दिया है तो हम लोगों को ढूंड के उसे रिफियर करना होगा चलो देखते हैं कहा पेका है जल्दी से मिल जाओ जल्दी से मिल जाओ मिन्नी काफी उदास है बच्चों अरी यहाँ देखो इस पेड़ के नीचे क्या है ओ यह तो किसी गाड़ी का इंजन लग रहा है कौन सी गाड़ी का इंजन है हमें तो समझ नहीं आ रहा है पता नहीं कौन सी गाड़ी है चाज़ा कोई भी होगा चलो इसे हम लोग कलेक्टीन बॉक्स में रख लेते हैं और इसका अगर हमें पॉर्टस मिलेगा तो सारे पॉर्टस को जोड़ कर देखेंगे कौन सा गाड़ी है तब न पता चलेगा अभी और पार्ट्स को हम लोग को ढूंडना पड़ेगा कहां है चोलो देखते हैं आगेज की जंगल में कहां मिलता है हम लोगों को इसका और पार्ट्स और गाड़ी मिननी का भी नहीं मिल रहा है इधर भी है क्या देखो देखो यहां पे भी कुछ है वाव यह क्या है बच्चो यह कौन सी गाड़ी का है पता ही नहीं चल रहा है ऐसे कैसे बदमासों ने तोड़ तोड़ कर फेक दिया अब हम कैसे करेंगे यह तो खिलोना को बनाने में बहुत मेहनत पड़ेगा अगर हमसे नई बनेगा तो मिन्नी भी बहुत रोएगी ओ नो अच्छा कोई बात नहीं पहले हम लोग कलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद तो इसको घर ले चलेंगे ठीक है उसके बाद देखते हैं कौन कौन सा गाड़ी बनता है कौन सा नई बनता है और कहां पे है अभी तो बहुत कम पाड़स हम लोगों को मिला है बच्चों अभी बहुत पाड़स और खोजना है कहां है जल्दी से देखो जल्दी से कहां है इधर भी नहीं दिख रहा है मेरे को और दिख रहा है क्या यहां देखो इन पेडों के नीचे भी है एक पार्ट्स ये कौन सा गाड़ी का पार्ट्स है बच्चों ये भी हमें पता नहीं चल रहा है किस गाड़ी का है और ये तो बहुत मुस्किल है खिलोना को बुरी तरह से तोड़ दिया है अब हम कैसे कैसे जोड़ेंगे समझ नहीं आ रहा है लेकिन अभी हमें और पार्ट्स खोजना होगा न तब न गाड़ी का रिपेर होगा और पार्ट्स कहां है बच्चों कहां है ढूंडो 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 ओफो यहां देखो एक पार्ट्स यहां भी है कि ये कौ लगता है ये गुडिया की सहली का माल गाड़ी का पीछे वाला है डाला ही लग रहा है चलिए इसे भी हम लोग रख लेते हैं और अभी घर चल कर देखेंगे कैसे कैसे गाड़ी तूटा पड़ा है कैसे कैसे अभी हम लोग को जोड़ना है और कहीं है कुछ अभी तो और मिले क्योंकि अभी इतना है पार्ट से थोड़ी गारी तयार होगा और पार्ट मिलेगा तम न तयार होगा इधर भी है क्या उफो यहां देखो अरी वाव यह लगता है उसी डंफर का उपर का बोड़ी है बच्चों देखो क्या लिखा है इसमें कुछ पता नहीं चल रहा है डिज जिड़ी जी क्या है कुछ भी होगा चलो डंफर काहीं लग रहा है अच्छा कोई बात नहीं से रख लेते हैं अभी हम लोग और आगे चलेंगे और खोजेंगे कहां पर है चलो देखते हैं अरी कहां है कहां है हाँ यहां देखो है वाव इन पेडों के नीचे भी बदमासो नहीं गुडिया की सहली मिन्नी का गाड़ी को बूरी तरह से तोड़ कर फेका है ओ नो देखो बच्चों ये कौन सी गाड़ी का हिंजन है हमें तो समझ नहीं आ रहा है अच्छा किसी का भी होगा चलो हम लोग जोड़ेंगे ना तब पता चल जाएगा ठीक है हाँ चलो हमारे पास सभी गाड़ी का पार्ट्स नहीं मिला है अभी इससे तो गाड़ी कंप्लिट होगा नहीं चलो अभी और मेनत करना पड़ेगा अभी हम लोग और ढूंडते हैं कहां कहां है बच्चों जल्दी से ढूंड दो ना लेट हो रहा है हम जाना भी है उधर मिन्नी भी परिसान होगी जल्दी से खोज दो खोज दो कहां है देखो इधर तो नहीं मिल रहा है इधर है क्या इन पेड़ों के नीचे जरा देखते हैं कुछ मिल जाओ बच्चों हां यहां देखो वा लगता है वही बड़ा इंजन मिला था है ओ इसी गाड़ी का लगता है यह कार का हाँ हाँ इसी कार का इंजन था वो देखो मिल चुका है अभी हम लोग का इसका बोडी भी बोडी तो मिल चुका है लेकिन फिर भी अभी हमें सारा खिलोना नहीं मिला है चलो कोई बात नहीं फिर इसे रख लेते हैं अभी हम लोगों को और पार्ट्स को ढूनना होगा बच्चों और पार्ट्स कहा है इसका चलिए आगे ढूंडते हैं जादू जंगल जल्दी से दे दो ओ ये तो जादू जंगल नहीं है ये तो जंगल देउता वाला जंगल है जंगल देउता जल्दी से मिन्नी का सब गारी का पार्ट्स हमें बताईए कहां कहां चोरों ने शुपाया है इधर में है क्या इधर में भी नहीं दिख रहा है ओफो कहां चला गिया बच्चों अरी यहां पे देखो क्या दिख रहा है गुरिया के बगान के नीचे ओफो यह देखो यह किस कैवन सा पाठ है अरी यह कौन सा पाठ है हमें तो समझ नहीं आ रहा है बच्चों, ओ लगता है कार वाला है सायद, हाँ कार वाला ही उपर का खोपड़ा है, ओ हाँ चलो इसे भी रख लेते हैं, और अभी हम लोग को घर चल के रिपेर करना होगा, और डुंडो और पार्ट्स कहां है, और पार्ट्स कहां है, इधर है क क्या बच्चों, और यहाँ देखो पेड के ऊपर क्या ठंगा है, ओ फो, ओ नो, यह क्या अंसा गाड़ी का है, ओ यह तो लग रहा है, डंफर का है, हाँ, ओ फो, यह लग रहा है, ड्राइवर सीट है किसी गाड़ी का, डंफर का ही लग रहा है, चलो इसे भी रख लेते हैं अभी हम लोग आगे चलके और इसे रिपेरिंग करेंगे तब पता चलेगा और कौन सी गाड़ी का पार्स हमें नहीं मिला है जल्दी से मिल जाओ जल्दी से इधर हो क्या अरी यहां देखो यहां भी एक पेड़ के नीचे कुछ पड़ा है यह क्या चीज है हमें ओ यह तो हैबी ड्यूटी टैंकर लिखा है अच्छा लगता है टैंकर वाला गाड़ी का पार्स का है कोई समान चलो इसे भी रख लेते हैं अभी तो समझ नहीं आएगा न यह तो पार्स छोटा छोटा है जब जोड़ेंगे तम न समझ में आएगा कौन कौन से गाड़ी का है ठीक है चलो और ढूंडो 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 बच्चों और कहाँ पे है कुछ कुछ मिल जाओ मिल जाओ इधर भी है कुछ मिल जाओ मिल जाओ अरी यहाँ पर भी देखो यह बड़ा सा पड़ा है डबबा यह किस चिच का डबबा है ओ यह तो टैंकर लिखा हुआ है ओल टैंकर का डबबा है चलो चलो इसे भी हम लोग रख लेते हैं तब न पूरा गाड़ी बनेगा अब लगता है हम लोग को सारा पास मिल चुका है बहुत सारा हो गिया और डलिया भी भर गिया तो चली अब हम लोग घर पे इसे रिपेर करेंगे उसके बाद अगर कुछ नहीं मिलेगा तो फिर आएंगे ढूनने तो चलो बच्चो फटा फट अब हम लोग चलेंगे घर और करेंगे खिलोनो का रिपेर चलो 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 घर चलो घर चलो चलो जल्दी से अब हम लोग घर पहुँचने वाले हैं बच्चो चलो ये देखो पहुँच गए हम लोग घर यहाँ पे रखते हैं और इसे अभी हम लोग सब खिलोना को कर लेते हैं निच्चे डलिया से तब ना पता चलेगा कौन सा समान का कौन सी गाड़ी है देखो बच्चों मच्चों ध्यान से देखे वीडियो को देखिए साब खिलोना तूटा है अभी हम लोग सब खिलोने को रिफेर करके नया बना देंगे तो आप भी ध्यान से देखिए आप भी अपने घर पे खिलोना का रिफेरिंग करना सीख जाएंगे तो चलिए सुरू करते हैं फटाफटी से बनाना वीडियो को लाइक कर लिजिए चैनल को सस्क्राइब कर लिए सबसे पहले हम लोग बनाते हैं कार को क्योंकि कार से अभी हम लोग दूर-दूर घूमने जा सकते हैं और ट्रक से तो घूमने नहीं जाएंगे इसलिए पहले कार का रिफेरिंग करेंगे और घूमेंगे तो देखिए सबसे पहले इसमें क्या प्रोब्लम है बच्चों एक तो वील्स यहाँ पर पड़ा है और आगे का वील्स गाइव है तो चलिए हम लोग इसका आगे का वील्स जोडते हैं हाँ यही wheels है इसका देखिए match कर रहा है ना चलिए तो देखिए सबसे पहले हम लोग इसका wheels को set करते हैं तो इस तरह से यहाँ पर hall में जो है ना इस stick को डालेंगे इस तरह से और इधर हम लोग निकाल लेंगे ठीक है यहाँ पर देखिए आ गया अब हम लोग यह second वाला wheels को उठाएंगे और यहाँ पर इसे लगा कर और फ्रेस करेंगे इसे दवाएंगे तो यह लोग हो जाएगा यह देखिए लोग हो गया ना बच्चो अब देखिए हमारा engine में दोनों wheels लगकर तयार हो गया देखिए कितना प्यारा आवाज कर रहा है ना अब यह चलने के लिए तयार है लेकिन अभी हम लोग को इसका उपर का body जोड़ना होगा तब यह अच्छा दिखेगा car और जिसमें हम लोग बैट सकेंगे यह देखिए इसका एक body यह है हाँ तो इसके लिए हम लोग को जोड़ना होगा लेकिन पहले body का सीसा लगाना होगा सीसा भी निकल गिया ह यह देखिए है इसका सीसा खोपड़ा तो खोपड़ा को हम लोग कैसे लगाएंगे यह तो ऐसे लगेगा पीछे वाला parts है ना चलिए पहले हम लोग खोपटा को लोग कर लेते हैं इस तरह से यहाँ पर लगाकर और इसके चारो तरफ जो लोग है इसमें लोग को हुम लोग बाहर निकाल देंगे तो यह लोग हो जाएगा अच्छा से ये देखिए इस तरह से इस तरह से ये देखो वा देखिए हमारा सिसा लग गया बोडी में अब कितना प्यारा दिख रहा है कार है न चलिए तो अब हम लोग क्या करेंगे इसको इसमें अटेच करेंगे अटेच करने के लिए इसे इस तरह से फसाएंगे इसे और चारों तरफ देखिए स्कूर्ड्राइवर करने के लिए दिया है न तो हम लोग के पास स्कूर्ड्राइवर मिला हुआ था हो यहाँ पे है इसको ड्राइवर को निकाल लेंगे और एकक करके अभी हम लोग इसे कसेंगे तब न यह अच्छा से बनेगा चलिए इसका पार्ट को हम लोग कसना सुरू करते हैं सबसे पहले आगे वाला नट को कस लेते हैं यह हो गिया अब पीछे वाला नट को कस लेते हैं फटाक से यह हो गिया अब हम लोग यहां पर कस लेते हैं साइड में यह हो गिया अब हम लोग यहां पर कस लेते हैं एक साइड और देखो बच्चों सब नट कसा गया और हमारा गाड़ी पूरी तरह से तियार हो गया देखो कितना प्यारा गाड़ है हम लोग इसे गुमने जाएंगे खुब सारा मज़ा आएगा बहुत भी आईपी गार है बच्चों चलो सब कोई हम लोग इसे गुमने चलेंगे गुडिया भी चलेगी लेकिन उससे पहला भी इसको लाइन में खड़ा कर लेते हैं चुकि अभी हम लोग को और खिलोना का रिपेरिंग करना है चलो कार्ट थोड़ा सा विट करो उसके बाद हम लोग गुमने चलेंगे सब दोस्तों के साथ अब हम लोग कौन से गाड़ी को बना लें बच्चों चलिए पहले हम लोग छोटा वाला डंफर को बना लेते हैं डंफर बन जाएगा तो यह अपना काम पर चला जाएगा इसका तो यह पार्ट लग रहा है पीछे का डाला है है ना हाँ इसी का डाला है बच्चों लेकिन इसका इंजन कहां है ओ इंजन यहां पे है यह देखो हाँ इंजन तो ठीक है पहले हम लोग को इसका बोड़ी को अटेच करना होगा है ना तब फिर हम लोग डाला को अटेच करेंगे ये देखे बोडी को अटेच करने के लिए ये जितना सारा पीन दिया है इसका हॉल में हम लोग डाल कर और प्रेस करेंगे ताकि ये लोग हो जाए इस तरह से देखो बच्चो इस तरह से डाल कर और हम लोग इसे उपर से दबाएंगे तो ये लोख हो जाएगा ऐसे ठीक है ये देखो लोख हो गया अब उसी तरह से हम लोग इधर भी कर लेंगे पीछे साइड में भी ये देखो लोख हो गया और बगल में भी लोख कर देंगे यह देखो लोख हो गया ठीक है अब इसके बगल में भी इधर वाला भी देखिए वाव गुडिया का डंपर यह देखिए कितना प्यारा है छोटा सा माल ले जाने वाला लेकिन अभी इसमें हम लोग को डाला को लगाना होगा ठीक है चलिए अब हम लोग डाला को भी फिट कर लेते हैं इसमें इस तरह से नहीं ऐसे नहीं लगेगा ऐसे लगेगा देखो बच्चों यहाँ भी देखिए छेदा दिया है ना इस हॉल में यहाँ जो पीन दिया है इस पीन को हम लोग फसा देंगे तो यह लोग हो जाएगे यह देखिए इस तरह से यह देखिए स्पीन में डाल कर हम लोग इसे अच्छी से दबा देंगे यह देखो वाँ देखो अब नहीं निकल रहा है ना है ना लोग हो गया ना वाँ अब यह देखिए माल ले जाने के लिए रेडी है अब ये आराम से अपना माल को ढो सकता है बालू ले जाएगा मट्टी ले जाएगा जंगल से कितना अच्छा चल रहा है कितना प्यारा आवाज कर रहा है न बच्चों देखो कितना प्यारा है है न रेट कलर है एलो कलर है विल्स भी रेट कलर का है कितमा प्यारा गारी है इधर होरन भी बाजा हुआ है वाँ चलो चलो अब तुम जाओ तुम्हारा काम हो गया अब तुम यहाँ पर लग जाओ ऐसे हां अब हम लोग आगे का करेंगे रिपेर डमफर का चलो डमफर इधर आजाओ अब तुम्हारा भी रिपेर करते रहें ताकि तुम तेल ले जाकर और सब पिट्रोल टंकी में दे देना जिससे हम लोग अपने अपने कार में मोटरसाइकल में तेल भराएंगे तब ही ना आगे जा पाएंगे तो ठीक है चलिए सबसे पहले हम लोग इसका इंजन को रेडी करते हैं इसके लिए बच्चो क्या कमी है पहले तो हम लोग को वील्सेट करना होगा है ना उसके बाद तब आगे का बोडी अटेच करेंगे ये देखें अब इसे हम लोग इस तरह से यहाँ पर लगाकर और इसे अब हम लोग को इसका बोडी को अटेच करना होगा है ना तभी ना गाड़ी चलेगा यह कौन सी पार्ट से और यह तो लगता उपर का है अच्छा यह ड्राइबर वाला पार्ट से ना चलिए पहले हम लोग ड्राइबर साब को बैठाते हैं तब ना गाड़ी को चलाएंग जैसे और इसे दबाएंगे ताकि ये लॉक हो जाएगा ये देखिए अरे ये तो निकल गया चलो अच्छा से दबाएंगे इस तरह से करके हाँ लग जाओ लग जाओ हाँ इस तरह से लग जाओ हाँ देखो बच्चों है ना ये लग गया ड्राइवर का सीट बन गिया अब हम लोग को क्या बनाना है उपर का खोपड़ा लगाना होगा बोडी तब न अच्छा से ड्राइवर बैठेगा उसके लिए ये देखो ये बोडी है इसका है न इंजन चलो इसे भी हम लोग अभी फीट कर लेंगे यहाँ पर इसको इस तरह से फशा लेंगे और ये लाइट है आगे ऐसे करके लाइट को यहाँ पर हम लोग लाइट को भी लगा लेंगे है न इस तरह से लग जाओ लग जाओ जल्दी से लाइट इस तरह से लग जाओ ऐसे हाँ अब हम लोग पीछे का इसका ओ नो पहले इसको हम लोग को यहाँ पी लगाना होगा बच्चों ऐसे फसाना होगा तब लगेगा वहाँ पे है ना हाँ देखो एसे यह देखो यहाँ पे सेट हो गया ना बोडी में ड्राइबर का सीट ठीक है अब हम लोग यहाँ पर लगाएंगे तो लगेगा मिश्टेक हो रहा था यह देखो यहाँ पर इस तरह से लगा लेंगे ऐसे हाँ देखो कितना असानी से लग गिया है ना गलती लगा रहे थे तम न नहीं लग रहा था देखो अब यहाँ पर इसको पीन को फसा देंगे वाव क्या बात है देखो टैंकर का इंजन सीट ड्राइबर वाला रेडी हो चुका है अब हम लोगो सिर्फ बचा है इसका टैंकर को फीट करना है ये देखिए इसका वैल टैंकर है इसी में तेल रहता है और ले जाकर पिट्रोल पंप को देता है और पिट्रोल पंप वाला हम लोग को देता है और जब हम लोग तेल भराते हैं तो गाड़ी से घूमने जाते है चलिए इसे फीट करते हैं तब न यह जाएगा तेल लेकर जल्दी जल्दी तो यहाँ देखिए इस तरह से यह जो यहाँ पे देखिए पीन दिया है ना यह वाला पीन यहाँ पे इस हॉल में इसे पीन अप करना है फसा लेंगे इसे है ना इस तरह से यहाँ पर इस तरह से डालकर और ऐसे प्रेस कर देंगे देखिए बन कर तियार हो गया अब हम लोग को यहाँ पर वाला यह बॉडी को लगाना है इसे भी हम लोग यहाँ पर प्रेस करके फसा देंगे देखो हो गया वाव देखो बच्चों मेरा पिट्रोल टंकी का गाड़ी रेड़ी अरे यह तो निकल गया अच्छा इसको अच्छी तरह से इस तरह से दाब देते हैं ठीक है हो चुका है ऐसे दबा नहीं था लोग नहीं हुआ था लोग हो गया यह देखो पूरी तरह से यह तेल लजाने के लिए तियार हो गया चलो जाओ लाइन में लग जाओ अब सब कोई अपना अपना घर जाएगा देखो बच्चों हमने मीनी का वैल टैंकर रेडी कर दिया और डमफर भी रेडी कर दिया और घुमने वाला कार भी रेडी कर दिया वाव देखो कितना तूटा पड़ा था हमने सब असेंबल करके ठिक कर दिया पूरी तरह से रिपेर करके गाड़ी को नया कर दिये तो देखिए कितना प्यारा है चलिए वीडियो को लाइक कर लेजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए मिलते हैं अगले वीडियो में बाई बाई